हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ट्वेल्व दिसंबर की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। अब बहुत सारे दोस्तों आईपीओ हम कह सकते हैं कि अब मेन बोर्ड वाले इन लाइन हो चुके हैं, बल्कि डेट्स भी निकल कर आ चुकी है। ऑलमोस्ट सात ऐसे मेन बोर्ड आईपीओ है जो दोस्तों कल से यानी थर्टीन से ओपन होंगे। ये ओपन रहेंगे, मतलब एक साथ तो नहीं ओपन होने वाले, लेकिन हाँ डेट्स जो है वो निकल के आ चुकी है। किसी की थर्टीन है, किसी की फोर्टीन है, किसी की एटीन है, किसी की नाइनटीन है। जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेट्स है, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, वो आपको सारे इस वीडियो में पता चल जाएंगे, तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, DOMS IPO बिल्कुल कल से ओपन होने वाला है, थर्टीन दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक ये इशू ओपन रहेगा। एक आपको खास बात बताता हूँ, आज दोस्तों ट्वेल्थ दिसंबर है और आज दोस्तों इसकी एंकर बुक निकल कर आएगी। अभी तक एंकर बुक निकल कर नहीं आई है, अगर आ जाती तो मैं डेफिनेटली आपके साथ वो डिस्कस भी कर लेता, लेकिन एंकर इन्वेस्टर्स का नाम अभी तक निकल के नहीं आया, बट अच्छे खासे नाम निकल कर आएंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है। सो ये कल से IPO main board IPO open होने वाला है और बहुत अट्रैक्शन इस इशू के अंदर आने की एक्सपेक्टेशंस हम कह सकते हैं कि वाजा लगा के चल रहा है। बाकी सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी से सेवन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड दोस्तों सेट किया गया है। कुल मिला के एटीन शेयर्स आपको मिलेंगे इन अ सिंगल लॉट, अट्ठारह शेयर्स आपको मिलने वाले हैं एक लॉट के अंदर। टोटल इशू साइज दोस्तों बारह सौ करोड़ की इस आईपीओ के लिए बारह सौ करोड़ का दोस्तों ये इशू होने वाला है, जिसमें से फ्रेश इशू रहेगा करीबन थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ का और बाकी का बड़ा पोर्शन है ऑफर फॉर सेल का एट हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ का। इसमें दोस्तों एम्प्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट रखा गया है सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर का। और याद रखिएगा लिस्टिंग कहाँ पर होगी, B S E N S E दोनों पर इस आईपीओ की लिस्टिंग होने वाली है। ठीक है, तो ये तो होपफुली आपको समझ में आ चुका होगा। बाकी इसमें जो रिजर्वेशन है, मतलब आईपीओ में कितना कितना पोर्शन हर एक इंडिविजुअल को दिया गया है, तो इसमें दोस्तों Q I B seventy five rupees दी गई है, सेवेंटी फाइव परसेंट सॉरी दिया गया है क्यू आई बीज़ को पोर्शन, रिटेल को टेन परसेंट पोर्शन, यानी सबसे जो आ, कम पोर्शन है वो रिटेल के कैटेगरी में रखा गया है, और जो एच एन आई पोर्शन है वो almost fifteen percent of the I P O रखा गया है। तो इस तरीके से दोस्तों बेसिकली इस आईपीओ के अंदर रिजर्वेशन जो है वो रखा गया है, तो इसके अंदर भी अच्छा सब्सक्रिप्शन आएगा एंड नो डाउट रिटेल के अंदर अलॉटमेंट के चांसेस बहुत मुश्किल हो सकते हैं। एक और आईपीओ दोस्तों जो कल से ओपन होगा उसका नाम है India shelter finance. So India shelter finance भी कल से ओपन होने वाला है, यानी तेरह तारीख से ओपन होने वाला है। पंद्रह तारीख तक दोस्तों ये इशू ओपन रहेगा। पाँच रुपये की इसकी भी फेस वैल्यू है। फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी नाइन से four hundred ninety three rupees per share का दोस्तों प्राइस बैंड कंपनी ने सेट किया है। थर्टी शेयर्स आपको कुल मिलाकर मिलेंगे एक लॉट में। वन थाउजेंड टू हंड्रेड करोड़ का ये भी आईपीओ, यानी दोनों की साइज आपको पता है ये सेम ही है बारह सौ करोड़ का, लेकिन इसमें दोस्तों आठ सौ करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का बचा हुआ चार सौ करोड़ का ऑफर फॉर सेल रखा गया है। Issue type book build type का आईपीओ और लिस्टिंग कहाँ पर होगी, बीएसई एनएसई दोनों पर इस आईपीओ की लिस्टिंग होने जा रही है। इसके अंदर दोस्तों रिजर्वेशन फिफ्टी परसेंट है क्यूआईबीज के लिए, थर्टी फाइव परसेंट है रिटेलर्स के लिए और फिफ्टीन परसेंट है एचएनआईज के लिए।
अगला दोस्तों मेन बोर्ड आईपीओ है जो 14 दिसंबर से ओपन होगा, वो है आइनॉक्स सीवीए का। सो आइनॉक्स सीवीए का आईपीओ भी ओपन होने वाला है 14 दिसंबर से 18 दिसंबर के बीच में। Face value rupees two per share की रखी गई है। प्राइस बैंड 627 से six hundred and sixty rupees per share का रखा गया है। 22 शेयर्स रखे गए हैं एक लॉट में। करीबन 1459 करोड़ का दोस्तों ये आईपीओ है, यानी पूरा का पूरा ये आईपीओ जो है वो ऑफर फॉर सेल होने वाला है। पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल रहेगा। लिस्टिंग कहाँ पर होगी? बीएसई, एनएसई दोनों पर इस आईपीओ की लिस्टिंग होने जा रही है। अगला आईपीओ दोस्तों जिसकी डेट्स यहाँ पर आपको नहीं दिख रही है लेकिन अनाउंस हो चुकी है, मुथूट माइक्रोफिन। जी हाँ, मुथूट माइक्रोफाइनेंस भी ओपन होने वाला है कब से? 18 दिसंबर से 20 दिसंबर के बीच में। जी हाँ, 18 तारीख से 20 तारीख के बीच में दोस्तों ये आईपीओ जो है वो ओपन होने जा रहा है। प्राइस में डेफिनेटली अभी तक अनाउंस नहीं किया गया है, बट ये आईपीओ ओपन होने वाला है कब? 18 तारीख से 20 तारीख के बीच में। कुल मिला के दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े तेरह सौ करोड़ का दोस्तों ये इशू बताया जा रहा है, लेकिन इशू की साइज भी कट कर दी गई है। करीबन साढ़े नौ सौ करोड़ का दोस्तों ये आईपीओ होने वाला है, नहीं साढ़े तेरह सौ करोड़ का इशू नहीं रहेगा, साढ़े नौ सौ करोड़ का रहेगा, जिसमें से मेजर पोर्शन फ्रेश इशू का रहेगा और बाकी का बचा हुआ पोर्शन ऑफर फॉर सेल का रहेगा। अराउंड साढ़े सात सौ करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का जो बचा हुआ पोर्शन है 200 करोड़ का वो ऑफर फॉर सेल के अंदर जाएगा। तो 950 करोड़ का इशू है। ये ओपन कौन से कब होने वाला है? 18 तारीख से 20 तारीख के बीच में। अट्ठारह तारीख से एक और आईपीओ ओपन होगा जो है मोतीसंस ज्वेलर्स। जी हाँ, मोतीसंस ज्वेलर्स आईपीओ भी ओपन होने वाला है 18 तारीख से 20 तारीख के बीच में। प्राइस बैंड अनाउंस कर दिया गया है 52 से 55 रुपीज़ पर शेयर का। 250 शेयर्स का एक लॉट रखा गया है, लेकिन काफ़ी छोटा आईपीओ है, ओनली 151 करोड़ का। फ्रेश इशू है पूरा का पूरा, यानी सारा का सारा पैसा कंपनी के पास जाने वाला है, कंपनी के अंदर जाएगा। Issue type big bull type का आईपीओ है, बुक टाइप का आईपीओ, और लिस्टिंग कहाँ पर होगी? बीएसई, एनएसई दोनों पर। इसके अंदर दोस्तों 50% रिजर्वेशन है क्यू आई बीज के लिए, 35% रिजर्वेशन है रिटेलर्स के लिए और 15% रिजर्वेशन है एच एन आईज के लिए। अगला आईपीओ दोस्तों सूरज एस्टेट डेवलपर्स का 18 तारीख से ये भी इशू ओपन होने वाला है, 20 दिसंबर तक ये इशू ओपन रहेगा। पाँच रुपये की फेस वैल्यू रखी गई है, प्राइस अभी तक सेट नहीं किया गया है। इशू साइज 400 करोड़ का होने वाला है, पूरा का पूरा ये भी फ्रेश इशू रहेगा और लिस्टिंग कहाँ पर होगी? बीएसई, एनएसई दोनों पर। फिर 18 के बाद 19 तारीख से दोस्तों एक और आईपीओ ओपन होने वाला है जिसका नाम है Happy Forgings. जी हाँ, Happy Forgings IPO भी ओपन होने वाला है 19 दिसंबर से 21 दिसंबर के बीच में। फेस वैल्यू दो रुपये पर शेयर की है। अभी तक दोस्तों एग्जैक्ट इस आईपीओ का इशू साइज पता नहीं चल पाया है, लेकिन फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है। लिस्टिंग कहाँ पर होगी? बीएसई, एनएसई दोनों पर इस आईपीओ की लिस्टिंग होने वाली है। तो इतने सारे आप देख सकते हैं मेन बोर्ड आईपीओ आप ओपन होने जा रहे हैं बिटवीन मतलब स्टार्टिंग फ्रॉम थर्टीन और नाइनटीन तक। दोस्तों अभी तक तो हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आ रही है कि उन्नीस तक, उन्नीस को भी एक और आईपीओ ओपन होगा, तो ओवरऑल आखिरी दिन हो सकता है इक्कीस दिसंबर, बट उसके बाद भी आईपीओ आ जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हर रोज़ एक नया अनाउंसमेंट हो जाता है कि हाँ भाई ये आईपीओ आने वाला है, ये आईपीओ आने वाला है। तो इस तरीके का हम कह सकते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग वेव चल रही है आईपीओ की, बट क्या कर सकते हैं, एक साथ ही आते हैं आईपीओ। अब एक बार बात कर लेते हैं ग्रे मार्केट के ऊपर, लेकिन उससे पहले आपको बता देता हूँ डिस्क्लेमर, देखिए हम कोई ग्रे मार्केट को प्रमोट नहीं करते हैं, ग्रे मार्केट बता रहे हैं जस्ट फॉर एजुकेशनल पर्पज, ना ही देखिए ग्रे मार्केट में ट्रेड करना लीगल है, ये बिल्कुल इलीगल है। तो अब जो भी करते हैं याद रखिए एक इलीगल वर्क है। जस्ट हम बात कर रहे हैं ग्रे मार्केट को एज अ रेफरेंस कि कितना भी इसको लेकर ट्रेड चल रहा है, और जो जो वेबसाइट पर दिख रहा है, क्योंकि हम खुद ग्रे मार्केट बनाते नहीं है, जो वेबसाइट पर दिख रहा है वो आपको मैं बता रहा हूँ। तो मुथूट माइक्रो फाइनेंस साठ रुपये के आसपास दोस्तों इसकी करंट ग्रे मार्केट चल रही है, यानी शुरुआत तो हो चुकी है ग्रे मार्केट की, जैसे आपको बताया अनाउंसमेंट हो चुकी है इस आईपीओ की, ओपन होने वाला है अट्ठारह तारीख से। मोतीसंस ज्वेलर्स, ये दोस्तों एक मेन बोर्ड आईपीओ, लेकिन ग्रे मार्केट आप खुद देख के आ, सोच में पड़ जाएंगे क्योंकि 110 परसेंट ऑलमोस्ट इसकी ग्रे मार्केट चल रही है। अब यही देखना है कि यहाँ से ग्रे मार्केट कितना टिक पाती है, because जिस तरीके से साठ रुपये चल रही है, ये मोर देन हंड्रेड परसेंट का आपको रिटर्न जो है वो इस आईपीओ में मिल सकता है। बट क्योंकि इशू का साइज सिर्फ एक सौ इक्यावन करोड़ का है, तो आप कुछ खुद समझ सकते हैं कि ज़्यादा स्कोप यहाँ पर बचता नहीं है अलॉटमेंट आने का। बट ठीक है, अलॉट आपको लगाना आपका काम है, अगर आ जाए तो बिल्कुल बहुत अच्छी किस्मत। अगला है दोस्तों सियाराम रिसाइकलिंग, एक B S C S M issue है जो ओपन होने वाला है 14 से 18 दिसंबर के बीच में। 22.96 करोड़ का आईपीओ का साइज है, फोर्टी सिक्स रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट ऊपर इसकी करंट ग्रे मार्केट चल रही है। ये इशू ओपन होने वाला है चौदह तारीख से। आइनॉक्स इंडिया ग्रे मार्केट लगातार दोस्तों बढ़ रही है, almost three hundred and thirty rupees के आसपास हो चुकी है, यानी फिफ्टी परसेंट का आसपास का अभी हम कह सकते हैं कि लिस्टिंग गेन के एस्टीमेट बताया जा रहा है। बट ठीक है, बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। याद रखिएगा चौदह तारीख से ये मेन बोर्ड आईपीओ ओपन होगा। अगला है Shri O S F M E mobility, कोई ग्रे मार्केट नजर नहीं आ रही है। बाकी पैंसठ रुपये का दोस्तों याद रखिएगा ये आईपीओ है, N S E S M E पे जिसकी लिस्टिंग होगी। चौबीस करोड़ का आईपीओ का साइज है, almost twenty four point six zero crore. Fourteen दिसंबर से एटीन दिसंबर के बीच में ये इशू भी ओपन होगा। अगला है बेंचमार्क कंप्यूटर सॉल्यूशंस, एक और एस एम ई आईपीओ जो बी एस ई पे लिस्ट होने वाला है। सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी टू रुपीज़ के करंट ग्रे मार्केट यानी almost thirty three point three three percent के आसपास का इसका आपको लिस्टिंग एस्टिमेट बताया जा रहा है। बट अराउंड दोस्तों बारह पॉइंट दो चार करोड़ का आईपीओ साइज, यानी बहुत छोटा इशू है क्योंकि एस एम ई है। लिस्टिंग कहाँ पर होगी? बी एस ई पे होगी, फोर्टीन से एटीन दिसंबर के बीच में ओपन होगा। अगला है India shelter finance, ये आईपीओ की जरूर दोस्तों ग्रे मार्केट लगातार डिक्लाइनिंग फेज पे चल रही है और अब करंटली 28.60 परसेंट हो चुकी है। आ, ये इशू भी दोस्तों ओपन होने वाला है फ्रॉम टुमारो, यानी कल से। 1200 करोड़ का आईपीओ का साइज है और फोर नाइन्टी थ्री रुपीज़ का प्राइस बैंड है। अगला है दोस्तों DOMS IPO, और यहाँ पर तो ग्रे मार्केट में कोई भी थकान दिख नहीं रही है, बल्कि हम कह सकते हैं ग्रे मार्केट अब आपको ऑल टाइम हाइज पे नजर आ रही है। ऑलमोस्ट 62.28 परसेंट का करंट ग्रे मार्केट चल रहा है और मुझे लगता है कि आ, ये इशू सब्सक्रिप्शन में बहुत अच्छा करने वाला है। ज़रूर देखिए, इशू बहुत सारे हैं लेकिन स्टिल DOMS IPO के अंदर आप जो अट्रैक्शन है वो सबसे ज़्यादा देखेंगे और क्यू आई बीज मुझे लगता है कि बढ़ चढ़ के पैसा लगाएंगे इस इशू के अंदर, ऐसा लग रहा है। अगला है SJ Logistics, एक N S E S M E issue है जो आज ओपन हो गया था। बाकी फर्स्ट डे था, पहले दिन ही ऑलमोस्ट पच्चीस गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ। एक पूरा सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा मैं अभी, जो आज फर्स्ट डे सब्सक्रिप्शन निकल के आया है इसका। बाकी हंड्रेड परसेंट ग्रे मार्केट है एंड ठीक है, मतलब इस जब इतनी ग्रे मार्केट रहती है, जब इतना अच्छा हम कह सकते हैं अट्रैक्शन दिखता है तो पैसा आता ही है। अगला है दोस्तों प्रेस्टॉनिक इंजीनियरिंग। आज इस आईपीओ का सेकंड डे था और ये ऑलमोस्ट पचास गुना का इस पर सब्सक्राइब हो चुका है, फिफ्टी टू परसेंट मार्केट है और ये आईपीओ दोस्तों कल क्लोज हो जाएगा। Accent Microcell ऑलरेडी वीडियो आ चुका है सब्सक्रिप्शन स्टेटस के ऊपर आखिरी दिन का, बाकी ऑलमोस्ट दोस्तों three sixty two time subscribe हुआ है, मैसिव सब्सक्रिप्शन सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। अब तक का सबसे ज़्यादा भरने वाला दोस्तों ये इशू इन टर्म्स ऑफ पैसा मैं कह रहा हूँ, मतलब कितना ज़्यादा पैसा रिसीव किया है, पहला आईपीओ बन चुका है और मतलब ये तो कह सकते हैं कंपनी की खास बात है because इतना पैसा आया है। बाकी अभी ग्रे मार्केट ज़रूर गिरी है कल के मुताबिक। अगला दोस्तों आईपीओ है ग्रेफिसैट्स और अलॉटमेंट आउट हो चुका है, काफ़ी दिनों से इसका अलॉटमेंट का वेट हो रहा था बट अलॉटमेंट आउट हो चुका है फाइनली और मेजरली लिस्टिंग जो है वो दोस्तों होगी इसकी मेरे हिसाब से चौदह तारीख के आसपास। Let's see कब होती है लिस्टिंग, बाकी आ, देखते क्या करता है ये। तो, तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर।